तो आज का हमारे पास जो क्वेश्चन है add two square root two plus five square root three and square root two minus three square root three. तो इनको हमें ऐड करना है। देखो सबसे पहले इनको ऐसे राइट कर लेंगे बाय यूजिंग हॉरिजॉन्टल मेथड। देखो सबसे पहले इसे राइट करेंगे under bracket two plus square root two plus five square root three bracket close plus bracket open square root two minus three square root three. अब जब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो क्या मिलेगा, तो देखो ये हो गया हमारे पास टू स्क्वायर रूट टू। सबसे पहले देखो यहाँ पर स्क्वायर रूट टू है, यहाँ पर स्क्वायर रूट टू है, ये सेम सेम टर्म है, तो इसको यहाँ पे राइट करेंगे, ये हो जाएगा प्लस स्क्वायर रूट टू। यहाँ पर प्लस है तो साइन का कोई दिक्कत नहीं है, जो साइन जैसा है वैसा ही रहेगा। यहाँ पर देखो प्लस फाइव स्क्वायर रूट थ्री और plus into minus minus three square root three, ठीक। तो अब देखो होता क्या है कि हम सिमिलर टर्म को ऐड कर सकते हैं या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। सिमिलर टर्म का मतलब क्या है, जो वैल्यू स्क्वायर रूट के अंदर है, जैसे यहाँ पर स्क्वायर रूट टू है, स्क्वायर रूट टू है, तो ये दोनों टर्म सेम सेम है। अब ये लिखा है टू स्क्वायर रूट टू, यहाँ पर कुछ लिखा नहीं है, केवल स्क्वायर रूट टू लिखा है, तो मतलब ये वन स्क्वायर रूट टू होगा। क्या होगा, वन स्क्वायर रूट टू, क्योंकि वन लिखा नहीं होता है। तो भैया देखो two square root two plus one square root two, ये हो जाएगा थ्री स्क्वायर रूट टू। क्या हो जाएगा, थ्री स्क्वायर रूट टू। देखो ये plus five square root three है, ये minus three square root three है, ये वाला नंबर बड़ा है फाइव, तो इसका साइन लेंगे प्लस फाइव माइनस थ्री करेंगे कितना आ जाएगा two, two square root three. अब ध्यान देना, देखो ये स्क्वायर रूट के अंदर की वैल्यू सॉल्व नहीं होगी, केवल इनके नंबर सॉल्व होते हैं। तो यहाँ पर ये सॉल्व हो चुका है, अब ये इससे ज़्यादा सॉल्व नहीं होगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो आंसर क्या आ गया, three square root two plus two square root three.
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।